दोस्तों, हाल ही में रिलीज हुई मूवी चार्ली एक सुपरहिट मूवी साबित हुई और लोगों को बहुत पसंद आई। लोगों का कहना था कि ऐसी मूवी उन्होंने पहले कभी नहीं देखी, यहाँ तक कि लोगों को थिएटर के बाहर रोते हुए भी देखा गया। तो आखिर क्या खास था इस मूवी में जो लोग इसके दीवाने बन गए, और मैं भी। चलिए आज जानने की कोशिश करते हैं इस मास्टरपीस मूवी के बारे में। Very realistic. 777 Charlie movie एक एनिमल और ह्यूमन रिलेशनशिप पर बेस्ड है और इसमें यह दिखाया गया है कि ये रिलेशनशिप कितना खास और प्यारी हो सकती है। इस मूवी में चार्ली और धर्मा के बीच का कोई भी सीन बनावटी नहीं लगता, सारे एकदम रियल और जेन्युइन लगते हैं। यही कारण है कि हम इस मूवी से बहुत कनेक्टेड फील कर पाते हैं। Great mixture of emotion, fun and drama. दोस्तों, बहुत कम ऐसी मूवीज़ आती हैं जिन्हें देख के दर्शक जितना हंसते हैं उतना रोते भी हैं, और 77 चार्ली उन्हीं मूवीज़ में से एक है। शुरू में ये मूवी आपको हंसा के लोट-पोट करती है और क्लाइमैक्स में आपको रोने पर मजबूर भी करती है और जाते जाते कुछ रिश्ता सा जोड़ लेती है आपसे जो शायद आप ज़िंदगी भर निभाएं। A very important message. दोस्तों, आजकल दुनिया बहुत मॉडर्न हो चुकी है और ये फिल्मों में भी साफ झलकता है। तभी तो कोई भी मूवी आपको कोई सोशल मैसेज नहीं दे पाती, जबकि 77 चार्ली देती है। ये मूवी आपको सिखाती है कि अगर आप किसी जानवर को रोटी का एक टुकड़ा भी देते हो तो बदले में वो आपकी खाली पड़ी ज़िंदगी को भर सकता है और आपको बिना भेद भाव, छल कपट के आपके अच्छे और बुरे समय में आपके साथ रहता है। जीने के नाम को ज़िंदगी कहते हैं। साथियों, ज़िंदगी बहुत कठिन है, दर्द है, दुख है, कमियां हैं, परेशानियां हैं, पर है तो ज़िंदगी और इसे जीना तो पड़ेगा। और 777 चार्ली की चार्ली हमें यही सिखाती है। इस मूवी में चार्ली को कैंसर हो जाता है और उसे पता होता है कि उसके पास ज़्यादा दिन नहीं बचे, मगर फिर भी वो जीना नहीं छोड़ती और जीती है और धर्मा को भी ज़िंदगी के असली मायने सिखा के चली जाती है। कला की हमेशा पूजा होती है। आजकल बड़े एक्टर्स और बड़े नाम से मूवीज सुर्खियां और कामयाबी बटोर लेती हैं, लेकिन इस फिल्म में ऐसा नहीं है मेरे हिसाब से, और शायद आप भी मेरी बातों से ताल्लुक़ रखें। इस फिल्म में असली हीरो या हीरोइन चार्ली है, जिसका नाम न बड़ा है और न पहचान है। फिर भी ये लैब्राडोर अपने सुंदर एक्टिंग से सबका दिल जीत लेती है और सबके दिलों में अपना घर बना लेती है, वो भी बिना कुछ बोले। ये कमाल नहीं तो क्या है, ये शुद्ध कला नहीं तो क्या है। तो दोस्तों, इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। क्या आपने 77 चार्ली देखा? अगर हाँ तो आपकी क्या विचार है इस मूवी को लेकर? और अगर आपने ये मूवी अभी तक नहीं देखी तो जाके देखिए इस स्पेशल मूवी को अपने फैमिली के साथ। तो यार, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार एंड जय हिंद।